अस्सलाम वालेकुम friends and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं कुछ अपनी अलमारी की सफ़ाई कर रही थी तो इधर उधर से काफ़ी सारी मेरी जो इयरिंग्स थी इधर उधर हुई हुई थी तो सारी इकट्ठी करके और मैंने सोचा आप लोग के साथ भी अपने इयरिंग कलेक्शन शेयर करूँ। तो वीडियो एंड तक देखिएगा ज़रूर और अगर पसंद आ जाए तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। और साथ ही साथ मैं आपको बताती जाऊँगी कि मैंने कौन कौन से इयरिंग्स Kahan Kahan Se Khareede और किस किस आ, आ, मतलब इवेंट पे ख़रीदी थी मैंने, किस मौके पे ख़रीदी थी। तो ये वाली सबसे पहले ये इयरिंग्स आ जाती हैं, काफ़ी सिम सिंपल तो नहीं, खैर काफ़ी अच्छी सी आप किसी भी कुर्ते के साथ सिंपल से ड्रेस के साथ वेयर कर सकते हैं इसको। आ, ये मैंने अपनी शादी से, बल्कि शादी के बहुत अरसे पहले से ये ख़रीदे हुए थे और स्टिल अभी तक चल रहे हैं और शादी के बाद भी मैंने एक दो दफ़ा पहने और अभी तक पड़े हुए मेरे पास। इसके अलावा ये वाले जो हैं ये मैंने गीगा मॉल से ख़रीदे थे। ये आप देख सकते हैं तीन इसके नीचे इस तरह से जो है झुमके टाइप लटक रहे और काफ़ी लॉन्ग में है ये वाले इयरिंग्स। तो ये 500 समथिंग के मैंने बाय किए थे। और यहाँ पे ये वाले इयरिंग्स जो है ये मेरे जो है आ, मेरी मेहंदी का ड्रेस था, अफ़गानी ड्रेस, जिसके साथ मैंने ये इयरिंग्स लिए थे अफ़गानी ज्वेलरी के साथ। तो ये आप देख सकते हैं अफ़गानी ज्वेलरी भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसको मैंने कलर करवाया था और जो कलर इसका थोड़ा बहुत उतर चुका है, काफ़ी रफ़ रफ़ लग रहे हैं, लेकिन ये भी मेरे मोस्ट फेवरेट इयरिंग्स में हैं। और इसके अलावा ये वाले जो इयरिंग्स हैं ये मेरे शादी के बारात वाले ड्रेस के साथ इयरिंग्स हैं, जिस जिसके साथ नेकलेस वगैरह सारा कुछ कंप्लीट ये सेट था। और ये आप देख सकते हैं सिर्फ इयरिंग्स बचे हैं मेरे पास, बल्कि इसका सेट भी पड़ा हुआ है लेकिन वो थोड़ा सा इसका कलर थोड़ा सा डल हो गया है, इसलिए मैं नेकलेस नहीं पहनती अब। और इसके अलावा ये वाले आप देख सकते हैं, ये भी आप किसी भी कैसे भी ड्रेस के साथ आप कैरी कर सकते हैं। एक्चुअली ये वाले जो थे इयरिंग्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। ये भी मैंने गीगा मॉल से ख़रीदे थे और 400 450 की रेंज में थे। सारे जो इयरिंग्स हैं मेरे काफ़ी रीज़नेबल और काफ़ी अच्छी अच्छी हैं, मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। और ये भी मैंने गीगा मॉल से ख़रीदी थी जब मेरे बेटे की बर्थडे थी और मैंने ब्लैक ड्रेस बनवाया हुआ था, तो उसके साथ मैंने ये वाली ख़रीदी थी। और ये वाली भी मैंने गीगा मॉल से ख़रीदी थी। सारी तकरीबन काफ़ी सारी जो ज्वेलरी है वो मैंने गीगा मॉल से ख़रीदी थी। कहाँ पे, वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त बहुत अच्छी ज्वेलरी मिलती है। इसका एक इयरिंग जो है ये टूट चुका था, ये भी 500 5 टू 600 की रेंज में थे।
और इसके अलावा ये वाले इयरिंग्स आ जाते हैं, ये भी काफ़ी सिंपल से हैं, किसी भी कुर्ते वगैरह के साथ बंदा कैरी कर सकता है और ब्लैक स्टोन में है ये। और ये मेरी भतीजी ने मुझे गिफ्ट किए थे, यस। और ये काफ़ी सस्ते थे, I think <laughs> ji ji one fifteen की रेंज में थे ये, यस। और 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 ये वाली इयरिंग्स भी मेरे मोस्ट फेवरेट हैं। ये मेरे हस्बैंड जो हैं वो कराची से लाए थे। आ, जब मेरी बर्थडे थी तब मैंने ये पहने थे। नहीं सॉरी, मेरी बर्थडे के बाद ही आए थे। मेरी बर्थडे पे जो थे वो भी इस टाइप के थे। तो ये आप देख सकते हैं इसके नीचे पर्ल लगे हुए हैं और साइडों पे इस तरह से ब्लैक कलर के फ्लावर्स बने हुए हैं। और इसके अलावा ये वाले भी मैं आप लोग के साथ पहले भी शायद शेयर कर चुकी हूँ। ये मेरे कज़न की शादी थी और मेरा हैवी सा ड्रेस था, उसके साथ मैंने ये फोर फिफ्टी की रेंज में है। ये भी थोड़े फैंसी में आ जाते हैं ये फिर। और ये वाले भी मैंने शायद ईद पे ख़रीदे होंगे, पिछली ईद पे या ईद के बाद। और एक्चुअली कैजुअल ड्रेसेस जो होते हैं, आप कहीं आना जाना हो तो आप किसी भी कुर्तों वगैरह के साथ वेयर कर सकते हैं। और वो जो ब्लैक थी वो मैंने कमर अवान मार्केट से ख़रीदी थी। और ये आप देख सकते हैं ये मैंने कमर्शियल से बाय किए थे। और ये बहुत ज़्यादा पुराने, इसका पता नहीं एक जो है टॉप्स वो इधर उधर हुआ हुआ है। और ये काफ़ी पुराने मैंने पहन पहन के फिर मैंने सिस्टर को दे दिया था, सिस्टर से फिर आ, मेरे पास आ गए थे, पता नहीं क्यों, जबकि मैं अब पहनती भी नहीं हूँ, लेकिन काफ़ी। <laughs> और इसके अलावा ये देखें, ये एक्चुअली मेरे बेस्ट फ्रेंड की सिस्टर की शादी थी और तब मैंने ये बाय किए थे अपने ब्लैक ड्रेस के साथ। और ये भी थोड़े फैंसी में आ जाते हैं। सिर्फ एक्चुअली मैं जो हूँ ना बिल्कुल ही लाइक ज्वेलरी मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। सिर्फ मुझे ज्वेलरी में इयरिंग्स पसंद है या फिर बैंगल्स। बैंगल्स भी वो बहुत सारे नहीं, जैसे ब्रेसलेट हो गया या फिर आ, क्या कहते हैं घड़ी वगैरह हो गई, इस टाइप की चीज़ें मुझे पसंद है, वरना मुझे इतनी कोई ख़ास ज्वेलरी पसंद नहीं है। ये आप देख सकते हैं, ये भी मैंने गीगा मॉल से बाय किए थे। आ, ये I think six hundred seven hundred की रेंज में थे। यस, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए थे तो मेरे हस्बैंड ने मुझे ख़रीद के दिए थे फिर। और ऑफ कोर्स सारी चीज़ें हस्बैंड ही ख़रीद के देते हैं और वही मेरे साथ होते हैं हमेशा। तो ये वाले इयरिंग्स, हाँ जी, इसकी एक स्पेशल याद है, मेमोरी है। ये मैं जब मेरी नई नई शादी हुई थी और हम हनीमून पे गए थे लाहौर, तो वहाँ से मैं ख़रीद के लाई थी काफ़ी सारे।
और इसके अलावा ये आप देख सकते हैं, ये मैंने अपनी मेहंदी के ड्रेस के साथ ये लिए थे और इसके साथ सहारे थे जो कि बहुत अच्छे लगते हैं। मैंने अपने मेहंदी के ड्रेस के साथ कैरी किए थे इनको। और इसके अलावा ये मेरे ख़्याल में ढाई सौ के थे और ये भी मैंने अवान मार्केट से यस बाय किए थे, जिसका कलर अभी तक ऐसे के ऐसे ही है, बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ। और ये भी मैंने एक सेट के साथ लिए थे कज़न की शादी पे, थोड़े से फैंसी लुक में आ जाते हैं ये। तो ये था मेरा आज का व्लॉग, वीडियो, ये जो भी समझ ले, Earings Collection. और मेरे पास यही सारी इयरिंग्स है, इसके अलावा और कोई इयरिंग्स नहीं है। तो I hope आपको पसंद आई और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कौन से पसंद आए, कैसे लगी Meri Earings। तो आ, मैं आप लोगों से चाहूँगी इजाज़त।